Hello students, this is our English online class. Today we will start a new topic affix, page number 17. Affix. What is affix? Affix अपन बोलते हैं प्रत्यय को। मतलब किसी भी इंग्लिश लैंग्वेज में कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके आगे या फिर पीछे कुछ लेटर्स लगने से एक नया वर्ड बन जाता है, उसे हम क्या बोलेंगे? Affix. Okay, many words in the English language can be formed by adding a set of letters before or after the main word. Many words, बहुत सारे words in the English language, English में ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं can be formed by adding a set of letters, जिनका फॉर्म चेंज किया जा सकता है, जिनकी जिनका अर्थ चेंज किया जा सकता है। Okay, adding a set of letters, कुछ लेटर्स को ऐड करने से, बिफोर और after the main word. Main word जो होता है उसके पहले और बाद में कुछ लेटर्स को ऐड करने से अगर उस वर्ड का मीनिंग चेंज हो जाता है, उसका अर्थ चेंज हो जाता है, तो हम उसे क्या बोलेंगे? अगर आगे कोई चेंज हो, आगे लेटर लगता है तो उसे प्रीफिक्स और बाद में लेटर लगता है तो उसे सफिक्स, मतलब उपसर्ग और प्रत्यय। This set of letters is called an affix. और जो लेटर्स लगते हैं उन्हें क्या बोलते हैं अपन? एफिक्स बोलते हैं। Affixes can be of the following two types. Affix कितने टाइप्स का हो सकता है? टू टाइप्स का। कौन कौन सा? पहला होता है प्रीफिक्स और दूसरा होता है सफिक्स। प्रीफिक्स जो भी वर्ड से पहले आता है वो प्रीफिक्स होता है और जो भी वर्ड के बाद में आता है वो सफिक्स होता है। When an affix is added before a word it is called a prefix. जब भी कोई एफिक्स, कोई लेटर्स का ग्रुप ऐड होता है किसी वर्ड से पहले, है ना, बिफोर ए वर्ड, किसी भी वर्ड से पहले अगर लेटर्स का कोई सेट, कोई ग्रुप ऐड होता है तो उसे अपन प्रीफिक्स बोलते हैं, है ना। By adding the prefix U N, एक लेटर्स है ना, दो दो लेटर्स का एक सेट है, तो प्रीफिक्स यू एन को अगर हम हैप्पी में जोड़ते हैं, to happy we get the word unhappy. एक होता है हैप्पी, एक होता है अनहैप्पी। हैप्पी का मतलब खुश और अनहैप्पी का मतलब जो खुश नहीं है, दुखी, है ना। तो अगर हम हैप्पी में प्रीफिक्स यू एन जोड़ देते हैं तो एक नया वर्ड निकल के आता है unhappy. Okay, U N H A double P Y, unhappy, जो खुश नहीं है।
Now suffix, suffix जो वर्ड के बाद में जो लेटर्स जोड़े जाते हैं तो उन्हें अपन सफिक्स बोलते हैं। When an affix is added after a word it is called a suffix. जब एफिक्स का जो, जब लेटर्स का एक ग्रुप होता है वो वर्ड के बाद में जोड़ा जाता है तो उसे अपन क्या बोलेंगे? सफिक्स बोलेंगे। जैसे by example, by adding the suffix L Y to happy we get the word happily. अगर हमने हैप्पी में एल वाई को ऐड किया तो हमने कौन सा वर्ड बना दिया? हैप्पीली। हैप्पीली खुशी से। ओके, सो अगर किसी भी वर्ड में पहले अगर कोई लेटर जोड़ा जाता है तो वो प्रीफिक्स, और जो अगर बाद में जोड़ा जाता है तो वो सफिक्स, और जो लेटर्स होते हैं उन्हें अपन क्या बोलते हैं? Affix. Okay, sometimes there is a change in the spelling when the suffix is added. कभी-कभी ऐसा भी होता है कि स्पेलिंग में चेंज हो जाता है, जब हम सफिक्स को ऐड करते हैं तो वो स्पेलिंग चेंज हो जाती है, वो वर्ड होता है उसकी स्पेलिंग चेंज की जाती है। For instance, for example, instance example उदाहरण के लिए, the Y in the word happy is replaced with an I. देखिए आप यहाँ हैप्पी है और यहाँ एल वाई अपन ने ऐड किया तो जो ये वाई था इसकी जगह अपन ने क्या लिख दिया? आई, है ना। तो हैप्पी की, हैप्पी की स्पेलिंग क्या थी? H A double P Y, जबकि हैप्पीली की क्या हो गई? H A double P I L Y, है ना। वाई की जगह आई प्रोनाउंस हुआ है, आई लिखा है अब हमने, हमने। Sometimes we can add both, कभी-कभी हम दोनों ही ऐड कर सकते हैं, as suffix as well as a prefix. Suffix भी ऐड कर सकते हैं और प्रीफिक्स भी, मतलब एक वर्ड के पहले भी लेटर्स का सेट, मतलब लेटर्स ऐड कर सकते हैं और वर्ड के बाद में भी लेटर्स ऐड कर सकते हैं। To a word to form a new word, नया वर्ड बनाने के लिए हम चाहे तो वर्ड के पहले भी ऐड कर सकते हैं और बाद में भी कर सकते हैं। By adding the prefix L Y and the suffix U N to happy we get the word unhappily. अब देखिए एक वर्ड है हैप्पी, है ना, इसके आगे हमने प्रीफिक्स लगाया यू एन और एफ बाद सफिक्स लगाया एल वाई और एक प्रीफिक्स भी ऐड किया, सफिक्स भी ऐड किया और बना दिया हमने अनहैप्पीली, खुशी से, जो हैप्पीली खुशी से और अनहैप्पीली जो खुशी से नहीं है। ओके, सो इसमें दोनों चीज़ें यूज़ हुई है, प्रीफिक्स भी और सफिक्स भी। Clear? In next page following is a list of commonly used prefixes. Prefixes की कुछ लिस्ट है जो हम देख रहे हैं प्रीफिक्स जो वर्ड के पहले लगता है। सबसे पहले डिस, डी आई एस। अगर हम किसी भी वर्ड में डिस लगाते हैं, एडिशन ऑफ डिस, अगर डिश को ऐड करते हैं, forms words with opposite meaning, तो अपोजिट मीनिंग बन जाती है। जैसे रिस्पेक्ट आदर, डिसरेस्पेक्ट जो आदर के योग्य नहीं होता, एग्री सहमत और डिसएग्री असहमत, किसी भी बात से सहमत नहीं होना। डिस का क्या हो जाता है, अपोजिट हो जाता है। अगर किसी का सहमत है तो असहमत, इस तरह से। री, री का मतलब क्या होता है, बैक और अगेन, बैक पीछे या फिर अगेन, अगेन का होता है दोबारा। रीगेन, रीगेन क्या होता है, हासिल करना। Un, addition of un forms words with opposite meaning. अगर अपन एन को ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा, अपोजिट मीनिंग बन जाएगी। अनइक्वल, जो समान नहीं है, असमान। अंडर, अगर हम सब किसी में ऐड करेंगे तो वो अंडर हो जाएगा, उसका अर्थ नीचे। सबमरीन, सबमरीन पनडुब्बी, जो जहाज वगैरह होती है। सेमी, सेमी का हाफ, आधा, सेमीफाइनल होता है ना, सेमीफाइनल मैच मतलब आधा, इसके बाद में फाइनल अभी बाकी होता है। ओके, इस तरह से ये कुछ प्रीफिक्स थे, उनसे अपन ने वर्ड्स बनाए हैं। क्लियर? ओके।